Hello my dear student, this is doctor Mahipal Chaudhary, faculty zoology CLC Sikar. दोस्तों, CLC ने लॉन्च किया आपके लिए बेहद आकर्षक और बहुत ही शानदार प्रोग्राम GURUNEETi। GURUNEETi के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं बेटा, इस GURUNEETi प्रोग्राम के अंदर आपको लास्ट टेन ईयर के अंदर जो भी प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं, एग्जाम के अंदर आए हुए क्वेश्चन हैं, उनका वन बाय वन करके टॉपिक वाइज यहां आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाया जाएगा। और साथ ही टोटल जितने भी सॉल्यूशन हैं, ये GURUNEETi जो प्रोग्राम है आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, इसका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। तो सबसे पहले जूलॉजी सब्जेक्ट की अगर बात करें तो जूलॉजी सब्जेक्ट के जितने भी टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स को टोटल टेन यूनिट्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है और टॉपिक वाइज इन टेन यूनिट्स के अंदर जितने भी लास्ट टेन इयर्स के अंदर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आए हैं उनको वन बाय वन करके सॉल्व करवाया जाएगा। तो फर्स्ट पार्ट जो है GURUNEETi का, उसके अंदर एनिमल किंगडम जो टॉपिक है उससे रिलेटेड जो भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ चुके हैं उनका सॉल्यूशन अपन लास्ट पार्ट के अंदर कवर कर चुके हैं। उसके बाद में GURUNEETi का जो सेकंड पार्ट है उस सेकंड पार्ट के अंदर बेटा कंसीडर किया हुआ है topic structural organisation in animals को। Structural organisation in animal topic की बात करें तो इस टॉपिक से लास्ट टेन ईयर के अंदर जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं उनसे रिगार्डिंग बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है पार्ट सेकंड GURUNEETi का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स रिलेटेड, उस क्वेश्चन की बात करते हैं। ऑल इंडिया PMT 2014 के अंदर यहां से क्वेश्चन पूछा गया है और क्वेश्चन पूछा गया है choose the correctly matched pair. Correctly matched pair जो है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है टेंडन से रिगार्डिंग, और टेंडन की बात करें तो टेंडन के लिए बोला है स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू। टेंडन की बात करें तो tendon bone to muscle connection provide करवाते हैं और बोन टू मसल प्रोवाइड करवाने वाली इन स्ट्रक्चर की बात करें तो ये कनेक्टिव टिश्यू तो होते हैं, लेकिन कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो यहां बेटा एक वर्ड दिया हुआ है स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू, और स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो मेनली कंसीडर किया जाता है स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर बोन्स, कार्टिलेज जो होती हैं उनको, और ब्लड वगैरह सॉफ्ट या फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है उसको। यहां टेंडन जो है वो स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू नहीं बेटा, डेंस कनेक्टिव टिश्यू होता है, यानी कि ये करेक्टली मैच्ड पेयर नहीं है। तो फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन जो है वो तो करेक्ट नहीं, इनकरेक्ट होगा। उसके बाद में सेकंड ऑप्शन में दिया हुआ है एडिपोज टिश्यू। एडिपोज टिश्यू की बात करें तो ये भी कनेक्टिव टिश्यू जो है उसका पार्ट है, और साथ ही लूज कनेक्टिव टिश्यू का ये स्पेसिफिकेशन होता है, मॉडिफिकेशन होता है, फैट को स्टोर करने लग जाता है, इसी वजह से एक्चुअली ये डेंस कनेक्टिव टिश्यू बोला गया है। यहाँ पे ये डेंस कनेक्टिव टिश्यू नहीं बेटा, एडिपोज टिश्यू की बात करें तो लूज कनेक्टिव टिश्यू या एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू के अंदर इसको कंसिडर करेंगे। तो सेकंड स्टेटमेंट जो है वो भी ठीक नहीं है।
उसके बाद में दिया हुआ है areolar connective tissue. Areolar connective tissue की बात करें तो ये एक प्रकार का लूज कनेक्टिव टिश्यू होता है। बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन और सटीक इंफॉर्मेशन यहां रिप्रेजेंट की हुई है, इसी वजह से क्वेश्चन में करेक्टली मैच्ड पेयर पूछा है और करेक्टली मैच्ड पेयर की बात करें तो इसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर होगा थर्ड वाला। लेकिन फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो कार्टिलेज दिया हुआ और कार्टिलेज के लिए बोला है लूज कनेक्टिव टिश्यू। कार्टिलेज की बात करें तो बेटा कार्टिलेज जो है ये लूज कनेक्टिव टिश्यू नहीं, स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर इनको कंसीडर किया जाता है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर होगा थर्ड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा है choose the correctly matched pair. फिर से करेक्टली मैच्ड पेयर से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन पूछी गई है। ऑल इंडिया PMT 2014 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है और फर्स्ट स्टेटमेंट जो है, फर्स्ट ऑप्शन जो है उसमें दिया हुआ है inner lining of salivary gland. Salivary gland की बात करें, उनकी इनर लाइनिंग की बात करें तो उसके लिए फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया है सिलिएटेड एपिथेलियम। सिलिएटेड एपिथेलियम की बात करें तो सिलिएटेड एपिथेलियम प्रेजेंट नहीं होता इनर लाइनिंग के बतौर, ग्लैंडुलर एपिथेलियम वहां पे होगा। इसी वजह से फर्स्ट स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं तो ये करेक्ट मैचिंग नहीं होगी। उसके बाद में सेकंड ऑप्शन में दिया हुआ है moist surface of buccal cavity और उसके लिए बताया गया है glandular epithelium. Moist surface of buccal cavity की बात करें तो वहां पे बेटा ग्लैंडुलर एपिथेलियम नहीं, स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम होता है, मल्टीपल लेयर वाला, और वो भी स्क्वेमस एपिथेलियम जो है उसकी मल्टीपल लेयर्स देखने को मिलती है, यानी कि स्क्वेमस से स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम प्रेजेंट होता है और उसका भी नॉन केराटिनाइज्ड वाला पार्ट होता है, ग्लैंडुलर एपिथेलियम नहीं होता। इसी वजह से सेकंड ऑप्शन की बात करें तो सेकंड ऑप्शन जो है वो भी करेक्ट ही नहीं है। थर्ड ऑप्शन की बात करें तो थर्ड ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है tubular part of nephron. Tubular part of nephron के लिए बोला है क्यूबोइडल एपिथेलियम। क्यूबोइडल एपिथेलियम की बात करें तो मोस्टली जो नेफ्रॉन का ट्यूबुलर पार्ट होता है उसके अंदर ये क्यूबोइडल एपिथेलियम होता है और साथ ही उसके अंदर मॉडिफिकेशन होता है ब्रश बॉर्डर वाला, जिनके ऊपर बहुत सारी न्यूमेरस माइक्रोविलाई जो है वो भी उसके डिफरेंट पार्ट के अंदर देखने को मिल सकती है। सबसे पहले जैसे ट्यूबुलर पार्ट ऑफ नेफ्रॉन की बात करें तो ये नेफ्रॉन का ट्यूबुलर पार्ट के बतौर सबसे पहला बोमेन्स कैप्सूल वाला पार्ट, और बोमेन्स कैप्सूल वाले पार्ट के बाद में ये पीसीटी वाला पार्ट, और पीसीटी वाले पार्ट के बाद में ये thick part of loop of Henle और thin part of loop of Henle, उसके बाद में थिन पार्ट के बाद में ascending limb of loop of Henle और उसके बाद में डीसीटी वाला पार्ट, और फिर फाइनली जाके नेफ्रॉन ओपन हो जाता है किसके अंदर, कलेक्टिंग डक्ट वाले पार्ट के अंदर।
अब अगर इस नेफ्रॉन के पार्ट की बात करें तो मोस्टली जो नेफ्रॉन का पार्ट है इसके अंदर कौन सा एपिथेलियम होता है, क्यूबोइडल एपिथेलियम होता है। चाहे आप पीसीटी की बात करें या फिर आप thick part of loop of Henle की बात करें या फिर डीसीटी वाले पार्ट की बात करें तो इनके अंदर क्यूबोइडल एपिथेलियम होता है। इसी वजह से यहां पे थर्ड ऑप्शन की बात करें तो ट्यूबुलर पार्ट ऑफ नेफ्रॉन के अंदर क्यूबोइडल एपिथेलियम इंफॉर्मेशन सही दी हुई है, करेक्ट मैचिंग दी हुई है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करें तो उसके अंदर थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। साथ ही आगे फोर्थ स्टेट ऑप्शन की बात करें तो इसमें दिया हुआ है इनर सरफेस ऑफ ब्रोंकियोल्स, और ब्रोंकियोल्स की इनर सरफेस के लिए बोला है स्क्वेमस एपिथेलियम। पहले बात तो इनर सरफेस ऑफ ब्रोंकियोल्स की बात करें तो वहां पे सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम और उसका भी सीलिएटेड मॉडिफिकेशन होता है। इसी वजह से यहां पे फोर्थ ऑप्शन के अंदर भी करेक्ट मैचिंग जो है वो नहीं है। इसी वजह से फोर्थ ऑप्शन जो है वो भी इनकरेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, इसमें पूछा है in a sarcomere which of the following part contains thin filament and no thick filament. Muscular tissue से रिगार्डिंग बेटा ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है, राजस्थान PMT 2014 के अंदर पूछा गया है। आपने अगर मायोफाइब्रिल्स की बात करें तो उसका स्ट्रक्चर पढ़ा होगा तो ऐसे जेड डिस्क या जेड लाइंस पढ़ी होंगी, और दो जेड डिस्क या जेड लाइंस के बीच की अगर डिस्टेंस की बात करें, टू सक्सेसिव जेड लाइंस के बीच की डिस्टेंस की बात करें तो उसको बेटा आपने सार्कोमियर पढ़ा होगा। अब अगर आप मायोफाइब्रिल का स्ट्रक्चर पढ़े होगे, ये जेड लाइन है, इन जेड लाइन की बात करें तो इनसे ऐसे दोनों साइड में थिन फिलामेंट जो है वो अटैच रहते हैं। ये लो, ये थिन फिलामेंट बना दिए, और इन थिन फिलामेंट की बात करें तो इन थिन फिलामेंट के साथ साथ ही और बीच में आपको देखने को मिलेंगे थिक फिलामेंट। ऐसा स्ट्रक्चर आपने मायोफाइब्रिल्स का पढ़ा होगा। ये तो जेड लाइन है, ये जेड लाइन, ये जेड लाइन, जिगजैग लाइन, और इस जिगजैग लाइन की बात करें तो इसके साथ ये जो फिलामेंट अटैच हैं ये कौन से फिलामेंट हैं, थिन फिलामेंट हैं। ये ये फिलामेंट है थिन फिलामेंट, थिन या फिर एक्टिन फिलामेंट। दूसरा आपने स्ट्रक्चर में पढ़ा होगा कि साथ ही आप ऑब्जर्व करोगे तो यहां पे मायोसिन फिलामेंट और प्रेजेंट होते हैं। ये लो, ये मायोसिन फिलामेंट बना दिए, ये मायोसिन फिलामेंट। अब देखना, इन मायोसिन फिलामेंट की बात करें तो जो दोनों जेड लाइन की बात करें तो दो जेड लाइन के बीच का ये वाला जो पार्ट है जहां पे ओनली और ओनली आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, एक्टिन फिलामेंट वाला जो पार्ट देखने को मिल रहा है। इस पार्ट की बात करें तो इस जेड लाइन के दोनों साइड में कुछ पार्ट ऐसा होता है जहां पे ओनली और ओनली कौन से फिलामेंट प्रेजेंट होंगे, एक्टिन फिलामेंट प्रेजेंट होंगे, मायोसिन फिलामेंट प्रेजेंट नहीं होंगे। इस पार्ट की बात करें तो इसको बोला जाता है बेटा I band.
इस आई बैंड की बात करें तो आई बैंड का आधा वाला पार्ट जो है वो तो जेड लाइन के इधर वाली साइड में और आधा पार्ट जो है, हाफ पार्ट जो है वो जेड लाइन के दूसरे वाली साइड में। इसी वजह से इसको बोला जाता है कंप्लीटली I band. इसको बोलेंगे आई बैंड, ये बोल दिया I band. इस I band की बात करें तो ये किसके इक्वल होगा, half I band plus half I band is equal to one I band. इस दोनों जेड लाइन की अगर बात करें, इन दोनों ही जेड लाइंस के दोनों तरफ भी जहां ओनली और ओनली एक्टिन फिलामेंट प्रेजेंट है, इन एक्टिन फिलामेंट से बना हुआ जो पार्ट होगा उसको बोला जाता है I band. और जहां पे मायोसिन फिलामेंट प्रेजेंट है और इन मायोसिन फिलामेंट के साथ साथ हो सकता है एक्टिन फिलामेंट भी प्रेजेंट हो, इसी वजह से मायोसिन फिलामेंट के द्वारा कवर किया हुआ ये जो पार्ट होता है इसको बोला जाता है ए बैंड। अब क्वेश्चन के अंदर पूछा है बेटा, in a sarcomere distance between two successive Z lines, दो जेड लाइंस के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको क्या बोलते हैं, सार्कोमियर बोलते हैं। इसी वजह से in a sarcomere which of the following part contains thin filament. एक सार्कोमियर की बात करें तो उसके अंदर कौन सा पार्ट जो है उसके अंदर ओनली और ओनली थिन फिलामेंट प्रेजेंट होंगे, तो जहां थिन फिलामेंट प्रेजेंट होते हैं उसको बोला जाता है बेटा I band. तो क्वेश्चन के अंदर जो I band है, I band वाला आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका होगा सेकंड। ए बैंड की बात करें तो ए बैंड के अंदर बेटा मायोसिन फिलामेंट भी प्रेजेंट होते हैं, मायोसिन फिलामेंट से बना हुआ पार्ट होता है। I band की बात करें तो ओनली एक्टिन का बना हुआ होगा। एच जोन की बात करें तो हॉरिजॉन्टल जोन, जहां पे ओनली और ओनली मायोसिन फिलामेंट प्रेजेंट होते हैं उसको बोलेंगे एच जोन। और ऐसे ही दिया हुआ है एम लाइन। एम लाइन की बात करें तो ए बैंड के एकदम सेंटर में यहां जो लाइन देखने को मिलेगी उसको बोला जाता है एम लाइन। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर आंसर होगा सेकंड। I band की बात करें तो ओनली और ओनली थिन फिलामेंट जो उससे बना हुआ पार्ट होगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, which type of cell junction would be required for cell to cell communicate with one another. एक सेल को दूसरी सेल के साथ एक कम्युनिकेट करने का काम कौन सा जंक्शन प्रोवाइड करवाएगा? तो आपने इसी टिश्यू वाले चैप्टर के अंदर mainly four type of junction पढ़े होंगे, और उन फोर टाइप ऑफ जंक्शन की बात करें तो जैसे यहां ऑप्शन के अंदर भी दिया हुआ है एडहेरिंग जंक्शन। एडहेरिंग जंक्शन की बात करें या डेस्मोसोम्स की बात करें तो मेनली बेटा स्ट्रेटिफाइड जो एपिथेलियम होता है, कंपाउंड एपिथेलियम होता है, मल्टीपल लेयर वाला एपिथेलियम होता है, उनके सभी सेल्स को एक दूसरे के साथ बहुत ही स्ट्रांग टाइप का और बहुत ही मजबूत टाइप का कनेक्शन प्रोवाइड करवाने के लिए, उनको होल्ड करके रखने के लिए जो जंक्शन होते हैं उनको बोलते हैं एडहेरिंग जंक्शन या फिर डेस्मोसोम बोल सकते हैं। ऐसे ही साथ में अगर बात करें गैप जंक्शंस की, गैप जंक्शन की बात करें तो सपोज करो दो सेल हैं और इन दोनों सेल की बात करें तो ये एक दूसरे को आपस में इनको कम्युनिकेशन प्रोवाइड करवाने के लिए यहां जो इनके बीच में जो जंक्शनल रीजन होगा उस जंक्शनल रीजन की बात करें तो इसको कम्युनिकेशन जंक्शन या फिर बोला जाता है गैप जंक्शन। इसी वजह से cell to cell communication provide करवाने की बात करें तो वो अंतराली संधियां या फिर गैप जंक्शंस का फंक्शन होता है। आगे दिया हुआ है टाइट जंक्शन। टाइट जंक्शन की बात करें तो ये लीकेज को, एनी टाइप ऑफ लीकेज को प्रिवेंट करने का काम करता है, चाहे कोई माइक्रोमोलिक्यूल्स हो, मैक्रोमोलिक्यूल्स हो या फिर आयंस वगैरह की बात करें तो उनके लीकेज को प्रिवेंट करता है, तो टाइट जंक्शन भी नहीं होगा। क्वेश्चन के अंदर पूछा है cell to cell communication provide करवाने का काम, तो वो काम कौन करेगा? गैप जंक्शन करेगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो इसमें पूछा है the cells found in the inner surface of bronchioles which move particles in a specific direction over the epithelium are. Bronchioles की बात करें, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिगार्डिंग आपको एक क्वेश्चन पूछा गया है। ये ट्रेकिया, ट्रेकिया के बाद में ब्रोंकस, ब्रोंकस की बात करें तो आगे चल के इसकी भी बहुत सारी ब्रांचिंग होगी और उन ब्रांचिंग की बात करें तो आगे चल के ये भी कन्वर्ट हो जाती हैं किनके अंदर, ब्रोंक्यूल्स के अंदर। अब इन ब्रोंक्यूल्स की बात करें तो वहां पे बेटा म्यूकस की बात करें या फॉरेन पार्टिकल्स को एपिथेलियम के ऊपर मूवमेंट प्रोवाइड करवाने के लिए किस टाइप का मॉडिफिकेशन होता है, तो वहां पे मॉडिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा सीलिया वाला। किन्हीं भी सेल्स के ऊपर अगर मोटाइल स्ट्रक्चर प्रेजेंट हो जो कि किसी भी म्यूकस वगैरह को या फिर कोई भी फॉरेन पार्टिकल होता है उसको यूनिफॉर्म डायरेक्शन के अंदर मूवमेंट प्रोवाइड करवाने का काम जो है वो किस टाइप के मॉडिफिकेशन के द्वारा प्रोवाइड करवाया जाएगा, सीलिया के द्वारा। इसी वजह से अगर ब्रोंक्यूल्स की बात करें तो उनके ऊपर सीलिएटेड मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है, यानी कि एपिथेलियम की बात करें तो कौन सा होगा, सीलिएटेड एपिथेलियम। इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है ग्लैंडुलर एपिथेलियम, ग्लैंडुलर नहीं, ग्लैंडुलर एपिथेलियम की बात करें तो मेनली उसका फंक्शन सिक्रीशन होता है, लेकिन यहां पे पार्टिकल्स को एक स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर मूवमेंट से रिगार्डिंग पूछा गया है। इसी वजह से राजस्थान PMT 2014 के अंदर, 2014 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है और इस क्वेश्चन की बात करें तो इसके अंदर मॉडिफिकेशन किस टाइप का देखने को मिलेगा, सीलिएटेड एपिथेलियम वाला मॉडिफिकेशन देखने को मिलेगा। कॉलमनर एपिथेलियम की बात करें तो ये भी लेकिन डायरेक्टली मॉडिफिकेशन से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में पूछी है, इसी वजह से आंसर जाएगा इसका फोर्थ वाला क्यूबॉइडल एपिथेलियम होता ही नहीं है। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो इसमें सीलिया वाला मॉडिफिकेशन होता है, इसी वजह से आंसर जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स में पूछा है which type of tissue correctly matched with its location. एक तरफ पे टिश्यू दिया हुआ है और दूसरी तरफ वो कहां प्रेजेंट होगा उसकी लोकेशन से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी हुई है।
करेक्ट इंफॉर्मेशन वाला ऑप्शन आपको तलाशना है। NEET 2016 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सबसे पहले ऑप्शन की बात करें तो एक तरफ दिया हुआ है टिश्यू, टिश्यू में फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है एरियोलर टिश्यू, और एरियोलर टिश्यू की बात करें तो इसकी लोकेशन बता रखी है टेंडन्स। टेंडन्स की बात करें तो बेटा उसके अंदर एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू नहीं होता है, डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू होता है। यानी कि फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन के अंदर इंफॉर्मेशन करेक्ट ही नहीं है। फिर दिया हुआ है सेकंड स्टेटमेंट, सेकंड ऑप्शन के अंदर ट्रांजिशनल एपिथेलियम। ट्रांजिशनल एपिथेलियम की बात करें तो इसकी लोकेशन बता रखी है tip of nose. Tip of nose की बात करें तो टिप ऑफ नोज के अंदर बेटा ट्रांजिशनल एपिथेलियम नहीं होता। ट्रांजिशनल एपिथेलियम की बात करें तो ये यूरोथेलियम और इसको बोल सकते हैं, या यूरिनरी ब्लेडर वाला जो पार्ट होता है वहां पे ट्रांजिशनल एपिथेलियम प्रेजेंट होता है। इसी वजह से टिप ऑफ नोज के अंदर ये जो इंफॉर्मेशन दी हुई है ये गलत है। ट्रांजिशनल एपिथेलियम जो है वो यूरिनरी सिस्टम या फिर अगर बात करें रीनल पेल्विस वाला और यूरेटर वाला पार्ट जो है, और साथ ही अगर बात करें यूरिनरी ब्लेडर की तो वहां पे ये प्रेजेंट होता है। उसके बाद में थर्ड ऑप्शन की बात करें तो क्यूबोइडल एपिथेलियम, और क्यूबोइडल एपिथेलियम के लिए लोकेशन के बारे में बताया गया है lining of stomach. Lining of stomach की बात करें तो वहां बेटा जी क्यूबोइडल एपिथेलियम नहीं, सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम होता है। और उससे कॉलमनर एपिथेलियम की बात करें तो उसका भी मॉडिफिकेशन देखने को मिल सकता है आपको ग्लैंडुलर वाला। लेकिन सिंपली यहां जैसे कि क्यूबोइडल की बात करें तो क्यूबोइडल नहीं, कैसा होता है, सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम देखने को मिलेगा स्टमक की लाइनिंग के बतौर। इस वजह से ये भी करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है। फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है स्मूथ मसल। स्मूथ मसल की बात करें तो इसकी लोकेशन बता रखी है वॉल ऑफ इंटेस्टाइन। बिल्कुल सटीक इंफॉर्मेशन है, एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है। अगर आपने डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन चैप्टर के अंदर histological section of alimentary canal पढ़ा होगा तो उसके अंदर आपने फोर लेयर्स पढ़ी होंगी, serosa, muscularis, submucosa and mucosa. Outer to inner अगर बात करें तो सीरोसा के जस्ट नीचे वाली साइड में अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो वहां बेटा आपको लेयर देखने को मिलेगी, कौन सी, मस्कुलरिस लेयर देखने को मिलती है। और इस मस्कुलरिस लेयर की बात करें तो इसके अंदर भी बेटा दो टाइप की मसल की लेयर देखने को मिलेगी, लॉन्गिट्यूडिनल मसल लेयर और साथ ही देखने को मिलेगी circular muscle layer. Circular muscle layer और लॉन्गिट्यूडिनल मसल लेयर देखने को मिलेंगी। और longitudinal and circular muscle layer की बात करें तो ये दोनों ही मसल लेयर जो होती हैं ये किसकी बनी हुई है, स्मूथ मसल्स की बनी हुई होती हैं। इसी वजह से वॉल ऑफ इंटेस्टाइन की बात करें तो उसके अंदर स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होती हैं। बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट की हुई है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ।
उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर पूछा हुआ है, myelin sheath is produced by. Myelin sheath जो है उसका फॉर्मेशन किसके द्वारा किया जाएगा? NEET 2017 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है astrocyte and Schwann cell. Schwann cell की बात करें तो पीएनएस के जो न्यूरॉन होते हैं वहां पे स्वान सेल जो है उनके द्वारा माइलिन शीथ का फॉर्मेशन किया जा सकता है। लेकिन एस्ट्रोसाइट की बात करें तो एस्ट्रोसाइट सेल्स जो होती हैं इनका फंक्शन बेटा ब्लड ब्रेन बैरियर बनाने का फंक्शन होता है, ना कि माइलिन शीथ फॉर्मेशन करने का। यानी कि फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन में करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है। उसके बाद में सेकंड में दिया हुआ है oligodendrocyte and osteoclast. Oligodendrocyte cell की बात करें तो सीएनएस के जो न्यूरॉन्स होते हैं उनके अंदर माइलिन शीथ का फॉर्मेशन ओलिगोडेंड्रोसाइट के द्वारा किया जाता है। लेकिन आगे दिया हुआ ओस्टियोक्लास्ट सेल, ओस्टियोक्लास्ट सेल्स की बात करें तो ये बॉन्ड डिसॉल्व डिस्ट्रॉइंग सेल्स होती हैं, बॉन्ड रिजर्प्टिव सेल्स होती हैं। यहां पे माइलिन शीथ का फॉर्मेशन ओस्टियोसाइट सेल्स के द्वारा नहीं किया जाएगा, यानी कि सेकंड ऑप्शन की बात करें तो वो भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन में फिर से ओस्टियोक्लास्ट सेल आ गया और आगे दिया हुआ है एस्ट्रोसाइट, ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा, थर्ड ऑप्शन भी इनकरेक्ट होगा। फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है स्वान सेल्स एंड ओलिगोडेंड्रोसाइट, बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन है। स्वान सेल की बात करें तो पीएनएस पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम की जो न्यूरॉन्स होते हैं वहां पे माइलिन शीथ का फॉर्मेशन अगर किया जाएगा तो वो स्वान सेल्स के द्वारा किया जाता है। और सीएनएस के अंदर अगर न्यूरॉन्स की बात करें तो वहां माइलिन शीथ का फॉर्मेशन कौन करेंगी? ओलिगोडेंड्रोसाइट सेल्स करती हैं। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो मैच the column का क्वेश्चन है और मैच the column की इस क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है match the items given in column first with those in column second and select the correct option given below. Match the column, column को मैच करते हुए करेक्ट ऑप्शन वाला जो कोड है वो आपको सिलेक्ट करना है। ये क्वेश्चन भी NEET 2018 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है फाइब्रिनोजन। फाइब्रिनोजन की बात करें तो बेटा ब्लड क्लॉटिंग की बात करें तो वहां पे फाइब्रिनोजन प्रोटीन जो होता है, फाइब्रिनोजन जो होता है फाइब्रिन में कन्वर्ट हो जाता है और ब्लड क्लॉटिंग में अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसको आप मैच कर लो, ब्लड क्लॉटिंग से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन है उसमें। फाइब्रिनोजन की बात करें तो ब्लड क्लॉटिंग से रिगार्डिंग होगा। ऐसे ही ग्लोबुलिन, ग्लोबुलिन की बात करें तो आपने पढ़ा होगा इम्यूनोग्लोबुलिन्स। इम्यूनोग्लोबुलिन्स की बात करें तो ये कहीं ना कहीं बॉडी का जो डिफेंस सिस्टम होता है, इम्यून सिस्टम होता है, वहां पे ये ग्लोबुलिन्स जो होती हैं डिफरेंट टाइप की इम्यूनोग्लोबुलिन्स हो सकती हैं जो कि बॉडी के अंदर डिफेंस सिस्टम होता है उसके लिए रेस्पॉन्सिबल होती हैं। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है एल्बुमिन। एल्बुमिन की बात करें तो ऑस्मोटिक जो बैलेंस होता है ब्लड का उसको मेंटेन करने के लिए एल्बुमिन प्रोटीन जो है अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब इससे रिगार्डिंग मैचिंग आप देख लीजिए, जिसमें ए को सेकंड के साथ मैच किया हुआ हो और बी को थर्ड के साथ और ए को फर्स्ट के साथ। ऐसी मैचिंग आपको देखने को मिलेगी, ए को सेकंड के साथ, सेकंड के अंदर दिया हुआ है ए को सेकंड के साथ, बी को थर्ड के साथ और सी को फर्स्ट के साथ। क्वेश्चन नंबर 8 की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेकंड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 9 में पूछा है the ciliated epithelial cells are required to move particles और mucus in a specific direction. In human these cells mainly present in. थोड़ा सा इंफॉर्मेशन को मैनिपुलेट किया है, उल्टा सीधा पूछा गया है। ऑलरेडी ये क्वेश्चन बेटा पहले अभी डिस्कस कर चुके हैं अपन। ब्रोंक्यूल्स की बात करें, फेलोपियन ट्यूब की बात करें तो वहां पे मेनली ये सिलिएटेड एपिथेलियम वाला जो मॉडिफिकेशन होता है टिश्यू का, ये देखने को मिल सकता है। इसी वजह से पहले भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, फिर से NEET 2019 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। The ciliated epithelial cells are required to move particles or mucus in a specific direction. In human, these cells are mainly present. Human के अंदर ऐसा मॉडिफिकेशन या ऐसी सेल्स जिनमें सिलिएटेड मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है वो कहां मिल सकती है, उससे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन पूछी है। फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है Eustachian tube and salivary duct. दोनों ही ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है, इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन जो है वो भी नहीं होगा। सेकंड ऑप्शन की बात करें तो इसमें दिया हुआ है bronchioles and fallopian tubes. Bronchioles and fallopian tube की बात करें तो बिल्कुल सही बात है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर ब्रोंक्यूल्स होते हैं, वहां भी म्यूकस को स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर कफ के थ्रू उन पार्टिकल्स को या म्यूकस को या कफ को बाहर रिलीज करने के लिए यूनिफॉर्म डायरेक्शन के अंदर म्यूकस होता है, उसको बाहर रिलीज आउट करने के लिए सिलिएटेड एपिथेलियम होता है। और साथ ही फेलोपियन ट्यूब की बात करें तो फेलोपियन ट्यूब के अंदर भी बेटा जो आफ्टर ओवुलेशन जो सेकेंडरी oocyte या फिर एग जो होता है उसको towards the uterus movement provide करवाने की बात करें तो ये जो फेलोपियन ट्यूब होती है, इस फेलोपियन ट्यूब के अंदर जो मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है वो कौन सा मॉडिफिकेशन देखने को मिलेगा आपको, सिलिएटेड एपिथेलियम देखने को मिलेगा। इसी वजह से फेलोपियन ट्यूब की बात करें तो यहां पे भी एपिथेलियम कौन सा होगा, सिलिएटेड, ताकि इन सीलिया के द्वारा जो भी ओवम होता है उसको किधर वाली साइड में मूवमेंट प्रोवाइड करवाया जा सके यूट्रस के अंदर, क्योंकि यूजुअली इंप्लांटेशन की बात करें तो वो कहां पे देखने को मिलेगा आपको, यूट्रस के अंदर। इसी वजह से यहां पे भी कौन, कौन सा मॉडिफिकेशन होगा, सिलिएटेड वाला। सेकंड ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है दोनों, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 9 की बात करें तो इसका आंसर होगा सेकंड वाला। लेकिन थर्ड ऑप्शन के अंदर और देखिए दिया हुआ है bile duct and bronchioles. Bronchioles में होता है लेकिन बाइल डक्ट में नहीं होता, ये भी नहीं होगा। Fallopian tubes and pancreatic duct, fallopian tube में सिलिएटेड हो सकता है लेकिन पेंक्रियाटिक डक्ट में नहीं होता, इसी वजह से फोर्थ ऑप्शन भी नहीं होगा। क्वेश्चन का आंसर होगा सेकंड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें, goblet cells of alimentary canal is modified form of.
एलिमेंट्री कैनाल की जो गॉबलेट सेल्स होती हैं वो किसका मॉडिफिकेशन है, किस टिश्यू का मॉडिफिकेशन है? NEET 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। पहला दिया हुआ है कॉन्ड्रोसाइट। कॉन्ड्रोसाइट की बात करें तो बेटा ये तो कार्टिलेज के अंदर सेल्स होती हैं, बात कर रहा है एलिमेंट्री कैनाल की। सेकंड ऑप्शन में दिया हुआ है compound epithelial cells. Compound epithelium नहीं, एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो उसकी लाइनिंग किसकी होती है, सिंपल एपिथेलियम की होती है। थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है स्क्वेमस एपिथेलियम। स्क्वेमस एपिथेलियम भी नहीं होता। एलिमेंट्री कैनाल की इनर लाइनिंग की बात करें, मेनली जैसे इंटेस्टाइन की बात करें, स्टमक की बात करें तो वहां पे कॉलमनर एपिथेलियम होता है। इसी वजह से फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर दिया हुआ है कॉलमनर एपिथेलियम, और एक्चुअली सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम की सेल्स जो है वही मॉडिफाई होके किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं, गॉबलेट सेल के अंदर। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ वाला। उसके बाद में बैच अनाउंसमेंट से रिगार्डिंग बेटा यहाँ आपको इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट की हुई है। सिक्स ऑफ अप्रैल से CLC में डिफरेंट जो भी स्ट्रीम है, JEE डिवीजन की बात करें, मेडिकल की बात करें, एनडीए वगैरह की बात करें तो सभी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के अंदर सिक्स ऑफ अप्रैल से बैच स्टार्ट हो रहे जा रहे हैं। जैसे पहले टारगेट कोर्स की बात करें तो जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट होते हैं उनको टारगेट कोर्स का जो बैच है वो भी सिक्स अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। फाउंडेशन कोर्स के जो इलेवंथ और ट्वेल्थ वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए भी सिक्स अप्रैल से बैच स्टार्ट हो रहे हैं। टू इन वन कोर्स जिन स्टूडेंट्स का इलेवंथ वीक रह जाता है और वो ट्वेल्थ के साथ इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों कवर करना चाहते हैं उनके लिए टू इन वन जो कोर्स है वो भी सिक्स अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, उसके बैच सिक्स अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं। ऐसे एनडीए की बात करें तो एनडीए जो है उसके भी टारगेट कोर्स जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं सिक्स अप्रैल से। प्री फाउंडेशन की बात करें सिक्स टू टेंथ क्लास के जो स्टूडेंट्स होते हैं उन सभी के भी सिक्स अप्रैल से बैच स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये बैच अनाउंसमेंट से रिगार्डिंग भी आप को इन्फॉर्मेशन पता होना जरूरी है। आप अगर एडमिशन लेना चाहते हैं किसी भी बैच के अंदर तो सिक्स अप्रैल को आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा के और बैच ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद में हमारे ऑफलाइन जो सेंटर हैं अगर उनकी बात करें तो SIKAR, अलवर है, जयपुर है, इसके अलावा जयपुर के अंदर भी दो सेंटर हैं, ये ऑफलाइन क्लासरूम सेंटर है यहाँ पे। और इसके अलावा टेस्ट सेंटर की बात करें तो जैसे कोटा में है, बीकानेर में है, जोधपुर में है, जोधपुर के अलावा दिल्ली और हिसार जो है हरियाणा के अंदर, वहां पे भी आपको टेस्ट सेंटर और अवेलेबल होंगे। तो ये आपको कुछ इंफॉर्मेशन है जो थी वो बतानी थी, वो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 11 की बात करें वापस से तो इसके अंदर पूछा गया है cuboidal epithelium with brush border of microvilli is found in. NEET 2020 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है ये cuboidal epithelium with brush border. सबसे पहले तो अगर बात करें बेटा ये क्यूबोइडल एपिथेलियम की, ये लो सपोज करो क्यूब लाइक सेल्स बना दी, और इन क्यूब लाइक सेल्स की बात करें तो इनके ऊपर मॉडिफिकेशन भी कैसा है, ब्रश बॉर्डर। ब्रश बॉर्डर का मतलब बेटा इनकी जो फ्री एंड सरफेस है, उन फ्री एंड सरफेस के ऊपर आपको क्या देखने को मिलेंगी, माइक्रोविलाई देखने को मिलेंगी, ताकि सरफेस एरिया को क्या करवाया जा सके, इंक्रीज करवाया जा सके। यानी कि ऐसा मॉडिफिकेशन जिसके ऊपर क्यूबॉइडल सेल्स की फ्री एंड सरफेस के ऊपर माइक्रोविलाई और प्रेजेंट हो, ऐसा कहां देखने को मिलेगा आपको, उससे regarding microvilli is found in, अपनी बॉडी के अंदर कहां देखने को मिल सकता है ये, तो जहां अपनी बॉडी के अंदर बेटा एब्जॉर्प्शन या रीएब्जॉर्प्शन की बात हो तो वहां ऐसा मॉडिफिकेशन देखने को मिल सकता है। जैसे एब्जॉर्प्शन की बात करें तो मेनली जैसे अपने इंटेस्टाइन वाला जो पार्ट होता है उसके अंदर भी होती है, लेकिन वहां पे एपिथेलियम कौन सा होता है, कॉलमनर एपिथेलियम होता है, क्यूबॉइडल नहीं होता। लेकिन क्वेश्चन ने क्या इंफॉर्मेशन पूछी है, क्यूबॉइडल एपिथेलियम, और क्यूबॉइडल एपिथेलियम की भी फ्री एंड सरफेस के ऊपर माइक्रोविलाई वाला पार्ट, यानी कि ब्रश बॉर्डर सरफेस। और ऐसा देखने को मिलता है अपना जो नेफ्रॉन वाला पार्ट होता है, और उस नेफ्रॉन का भी जो प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब वाला पार्ट होता है, जहां पे मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होती है, वहां पे ऐसा एपिथेलियम देखने को मिलता है। इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है proximal convoluted tubule of nephron, बिल्कुल सही बात है। पीसीटी की बात करें तो उसके अंदर मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन की प्रोसेस क्यों होती है, क्योंकि वहां पे इनर लाइनिंग की बात करें तो ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम प्रेजेंट होता है। Simple cuboidal brush border epithelium होने की वजह से सरफेस एरिया जो है वो कई गुना बढ़ा दिया जाता है ताकि ज्यादा रीअब्जॉर्प्शन करवाया जा सके। इसी वजह से पीसीटी वाले पार्ट में देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन में ही करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है। यूस्टेकियन ट्यूब की बात करें तो इसमें भी नहीं होगा। लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन की बात करें तो नहीं, वहां पे सिंपल कॉलमनर का मॉडिफिकेशन देखने को मिलेगा। डक्ट ऑफ सलाइवरी ग्लैंड की बात करें तो वहां पे भी नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें तो इसका आंसर होगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो पूछा है which of the following is not a connective tissue, कौन सा एक कनेक्टिव टिश्यू नहीं है, उससे रिगार्डिंग आपको देखना है। पहला ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो इसमें दिया हुआ है एडिपोज टिश्यू। एडिपोज टिश्यू तो बेटा कनेक्टिव टिश्यू, संयोजी ऊतक जो है उसी का स्पेशलाइज्ड पार्ट होता है, फैट को स्टोर करने वाला पार्ट होता है, तो एडिपोज टिश्यू तो कनेक्टिव टिश्यू है। ऐसे ही कार्टिलेज की बात करें तो ये भी स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू का पार्ट है, और साथ ही ब्लड की बात करें तो ब्लड भी स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू का ही सॉफ्ट या फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू वाला पार्ट होता है। लेकिन न्यूरोग्लिया की बात करें तो एक्चुअली न्यूरोग्लिया जो है ये न्यूरल टिश्यू का पार्ट होता है, कनेक्टिव टिश्यू का पार्ट नहीं होता। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला न्यूरोग्लिया। न्यूरॉन को चारों तरफ से प्रोटेक्ट करने, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने के लिए, उनको ग्लू प्रोवाइड करवाने के लिए, होल्ड करके रखने के लिए जो अदर कंपोनेंट्स होते हैं कंबाइंडली उनको बोला जाता है न्यूरोग्लिया। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 जो कि NEET 2022 के अंदर पूछा हुआ है, मैच the column का क्वेश्चन है, जिसके अंदर list first and list second के बतौर आपको कुछ इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट की हुई है और पहले लिस्ट फर्स्ट को आपको मैच करना है लिस्ट सेकंड के साथ। फर्स्ट ऑप्शन जो है उसके अंदर दिया हुआ है ब्रोंकियोल्स और दूसरी तरफ ब्रोंकियोल्स को आपको मैच करना है, शायद टिश्यू से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी हुई है कि ब्रोंकियोल्स में कौन सा टिश्यू होगा, डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू नहीं, लूज कनेक्टिव टिश्यू नहीं, ग्लैंडुलर टिश्यू नहीं, सिलिएटेड एपिथेलियम, बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन है। ब्रोंकियोल्स की बात करें तो वहाँ बेटा सिलिएटेड एपिथेलियम देखने को मिलेगा आपको। उसके बाद में गॉबलेट सेल्स की बात करें तो गॉबलेट सेल्स बेटा म्यूकस का सिक्रीशन करवाती हैं, यानी कि एक प्रकार का ग्लैंडुलर एपिथेलियम होगा ये, इसी वजह से इसको मैच करना है थर्ड के साथ। फिर आगे दिया हुआ है टेंडन्स, और टेंडन्स की बात करें तो टेंडन्स एग्जांपल होते हैं बेटा dense regular connective tissue, dense regular connective tissue यानी कि टेंडन को आपको मैच करना है फर्स्ट के साथ। और एडिपोज टिश्यू की बात करें तो फैट को स्टोर करने वाला जो लूज कनेक्टिव टिश्यू है उसको अपन एडिपोज टिश्यू बोलेंगे, इसको इसके साथ मैच कर लो। अब आपको choose the correct answer from the option given below, नीचे जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से करेक्ट मैचिंग वाला ऑप्शन आपको तलाशना है। अब उसमें आप ऑब्जर्व करोगे तो ए को मैच कर लीजिए फोर के साथ, ए को मैच करोगे फोर के साथ तो फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है ए को फोर के साथ, बी को दिया हुआ है थर्ड के साथ, बी को थर्ड के साथ, सी को दिया हुआ है फर्स्ट के साथ और डी को सेकंड के साथ। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें तो इसका आंसर होगा बेटा फोर्थ वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें तो इसमें पूछा है which of the following type of epithelium is present in the bronchioles and fallopian tube. Re NEET 2022 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। ऑलरेडी अपन थ्री टाइम इस क्वेश्चन को, इस इंफॉर्मेशन को डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे बेटा कोई भी नई इंफॉर्मेशन नहीं पूछी गई है, उसी इंफॉर्मेशन को मैनिपुलेट करके पूछा जा रहा है कि कौन सा एपिथेलियम या उसका मॉडिफिकेशन वो ब्रोंकियोल्स या फेलोपियन ट्यूब में देखने को मिलेगा। तो अभी अभी ऑलरेडी अपन डिस्कस कर चुके हैं कि फेलोपियन ट्यूब के अंदर ओवा जो होता है या सेकेंडरी oocyte होता है, उसको मूवमेंट प्रोवाइड करवाने के लिए टुवर्ड्स the uterus push करवाने के लिए सिलिएटेड एपिथेलियम, और ऐसे ही ब्रोंकियोल्स की बात करें तो वहाँ पे भी सिलिएटेड एपिथेलियम होगा। इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन में सिलिएटेड एपिथेलियम दिया हुआ है, बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन है। दूसरे ऑप्शन में दिया हुआ है स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम नहीं, थर्ड में दिया हुआ है सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम, फोर्थ में दिया हुआ है सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम। सिंपल के कॉलमनर एपिथेलियम नहीं, उसका मॉडिफिकेशन जो है वो देखने को मिलेगा सिलिएटेड एपिथेलियम वाला। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें तो इसका आंसर होगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो इसमें पूछा है choose the correct statement about a muscular tissue. Muscular tissue से रिगार्डिंग आपको करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो आइडेंटिफाई करना है। री NEET 2022 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया। फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो है the wall of blood vessels are made up of columnar epithelium. Columnar epithelium जो है वो प्रेजेंट नहीं होता बेटा। एंडोथीलियम की बात करें तो वो सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम जो है उसकी लाइनिंग होती है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। सेकंड स्टेटमेंट में दिया गया है smooth muscles are multi nucleated and involuntary. Involuntary तो होती है लेकिन बेटा मल्टी न्यूक्लिएटेड नहीं होती, यूनिन्यूक्लिएटेड होती है, इसी वजह से सेकंड ऑप्शन जो है वो भी इनकरेक्ट हो गया। फिर थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है skeletal muscle fibres are uninucleated and found in parallel bundle. Parallel bundle में तो प्रेजेंट होंगी लेकिन जो स्केलेटल मसल होती है वो यूनिन्यूक्लिएटेड नहीं होती, मल्टी न्यूक्लिएटेड होती है बेटा। सिनसाइसियम जो कंडीशन है वो देखने को मिलती है स्केलेटल मसल में, इस वजह से थर्ड ऑप्शन जो है वो भी इनकरेक्ट होगा। फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो दिया हुआ है intercalated disc allows the cardiac muscle cells to contract as a unit. बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन है। इंटरकैलेटेड डिस्क का प्रेजेंट होना कार्डियक मसल्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है और हार्ट की जो मसल्स होती हैं, हार्ट की मसल जो होती हैं या हार्ट की जो सेल्स होती हैं उनको एज ए सिंगल यूनिट, एक यूनिट के बतौर कॉन्ट्रैक्ट करवाने के लिए इंटरकैलेटेड डिस्क उनको सेपरेट सेपरेट रखती हैं। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 15 की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 की बात करें तो 16 के अंदर पूछा है choose the correct statement NEET 2022 के अंदर, और वो भी जब रिपीट हुआ था एग्जाम उसमें पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है bone support and protect softer tissue and organ. बिल्कुल सही बात है। स्केलेटल सिस्टम की बात करें, बोन्स की बात करें तो ये क्या करता है, सपोर्ट एंड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है सॉफ्टर टिश्यूज या फिर ऑर्गन्स होते हैं उनको। फिर दिया हुआ है सेकंड ऑप्शन के अंदर weight bearing function is served by limb bones. Limb bones की बात करें तो उनके द्वारा वेट बियरिंग फंक्शन जो अपनी बॉडी की लॉन्ग बोन्स होती हैं उनके द्वारा वेट बियरिंग फंक्शन जो है वो भी देखने को मिलेगा। ऑप्शन बी की बात करें तो बिल्कुल ये भी करेक्ट इंफॉर्मेशन है। उसके बाद में सी की बात करें ligament is the site of production of blood cell. बिल्कुल नहीं, लिगामेंट की बात करें, सॉरी, लिगामेंट जो है वो ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन करने की साइट नहीं, बोन मेरो जो है वो ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन की साइट होती है, जो कि बोन का एपिफाइसिस वाला जो लॉन्ग बोन्स होती है उनका एपिफाइसिस वाला पार्ट होता है। सी स्टेटमेंट की बात करें तो ये करेक्ट नहीं है। उसके बाद में डी के अंदर पूछा है adipose tissue is specialised to store fat. Adipose tissue की बात करें तो एक्चुअली ये स्पेशलाइज्ड हो जाता है फैट को स्टोर करने के लिए, यानी कि करेक्ट इंफॉर्मेशन है, बिल्कुल सही बातें बताई गई हैं। फिर ई की बात करें तो tendon attach to one bone to another, नहीं, bone to bone attachment provide करवाने का काम बेटा लिगामेंट का होता है, टेंडन जो है वो अटैचमेंट प्रोवाइड करवाते हैं बोन टू मसल, यानी कि ई की बात करें तो ये भी स्टेटमेंट जो है इनकरेक्ट होगा। अब पूछा है क्वेश्चन के अंदर choose the most appropriate answer from option given below. Correct information जो है वो स्टेटमेंट आपको देखने हैं, नीचे जो ऑप्शन दिए हुए हैं, और करेक्ट की बात करें तो ए बी और डी वाला ऑप्शन आपको देखना है। तो फर्स्ट के अंदर ए सी डी दिया हुआ है, नहीं सी तो इनकरेक्ट है। सेकंड में दिया हुआ है ए बी, ई भी इनकरेक्ट है। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है A B and D only. बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 16 की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड, जिसके अंदर ए बी और डी जो है उनको करेक्ट इंफॉर्मेशन के बतौर कंसीडर किया गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें तो इसमें पूछा है what external changes are visible after last moulting of cockroach nymph. Last moulting की बात करें, जब कॉकरोच जो है एडल्ट में कन्वर्ट होता है तो उसमें कौन से बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। NEET 2013 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है both fore wings and hind wings are develop. बिल्कुल फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो इसी में करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है। जितने भी पहले चेंज होते हैं उनमें बहुत लार्ज चेंज नहीं देखने को मिलता, लेकिन लास्ट माउंटिंग के टाइम में कहीं ना कहीं विंग्स जो है वो डेवलप हो जाते हैं निम्फ के अंदर, और इसी वजह से वो एडल्ट के सिमिलर दिखने लग जाता है, एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। इसी वजह से both fore wings and hind wings से जो है वो डेवलप लास्ट माउंटिंग के टाइम में होते हैं। सही इंफॉर्मेशन दी हुई है। लेबियम डेवलप नहीं, ये काम भी पहले ही हो जाता है। मैंडिबल्स बिकम हार्डर, ये भी ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं पहले ही हो जाता है। एनल सरसाई डेवलप नहीं, ये भी पहले ही हो जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें तो कॉकरोच से रिगार्डिंग ये क्वेश्चन पूछा गया है और उसके डेवलपमेंट से रिगार्डिंग इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है और लास्ट माउंटिंग के टाइम में उसमें फॉर विंग्स और हाइंड विंग्स जो है वो डेवलप हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें तो इसका आंसर होगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 के अंदर पूछा है with respect to cockroach which of the following statement is correct. Correct statement देखना है आपको कॉकरोच के रेफरेंस में। ऑल इंडिया PMT 2014 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पहला ऑप्शन दिया हुआ fertilised egg are stored in spermatheca of female cockroach. Fertilised egg को स्पर्मेथिका के अंदर स्टोर नहीं किया जाता। स्पर्म जो होते हैं, इमेच्योर जो स्पर्म होते हैं उनको टेम्परेरी स्टोर किया जाता है स्पर्मेथिका के अंदर ड्यूरिंग कॉपुलेशन। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है। सेकंड में दिया हुआ है the gizzard is used for storing food. Storing food की बात करें तो उसका काम गिजार्ड का नहीं है। गिजार्ड जो है इसमें क्यूटिकुलर टीथ प्रेजेंट होते हैं जो कि फूड को ग्राइंड करने का काम करते हैं, यानी कि सेकंड ऑप्शन जो है वो भी ठीक नहीं है। थर्ड ऑप्शन की बात करें तो दिया हुआ है The entire foregut is lined internally by cuticle. Entire foregut की बात करें तो एंटायर फॉरगट जो है वो बिल्कुल लाइन नहीं रहती। कंप्लीट फॉरगट की बात करें तो फॉरगट वाला पोर्शन है वो तो लाइन रहता है क्यूटिकल के द्वारा, लेकिन कंप्लीट गट जो है वो लाइन नहीं रहती। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन की बात करें तो थर्ड ऑप्शन के अंदर ओनली बात कर रहा है फॉरगट की, और फॉरगट की बात करें तो वो तो बिल्कुल लाइन रहती है किसके द्वारा, क्यूटिकल के द्वारा। मिड गट वाला पोर्शन जो है वो क्यूटिकल के द्वारा लाइन नहीं रहता। फॉरगट एंड हाइंड गट वाला पोर्शन जो है किससे लाइन रहता है बेटा, क्यूटिकल से लाइन रहता है। इसी वजह से थर्ड ऑप्शन की बात करें तो इसमें बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है। फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो excretory waste are in the form of a urea. Excretory waste की बात करें तो यूरिया की फॉर्म में नहीं, एक्चुअली कॉकरोच जो है वो एक्सक्रीटरी वेस्ट को यूरिक एसिड की फॉर्म में एलिमिनेट करता है। इसी वजह से यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला। यहाँ पे यूरिया नहीं, यूरिक एसिड की फॉर्म में मेनली ये एलिमिनेट करते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, 18 का आंसर होगा थर्ड वाला। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो इसके अंदर पूछा है the terga sterna pleura of cockroach body are joined by. All India PMT 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तिलचट्टे के शरीर में से पृष्ठक, अधरक और पार्श्वक किससे जुड़े हुए होते हैं? जो हार्ड काइटिन की बनी हुई प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होती हैं। सपोज करो यहाँ पे जैसे ये मैं कॉकरोच जो है उस कॉकरोच की बॉडी से रिगार्डिंग उसके तीनों पार्ट रिप्रेजेंट कर देता हूं। ये लो, ये इसका एब्डोमेन वाला पार्ट बना दिया और ये इसके ऐसे तीन विंग्स और ये माउथ पार्ट वाला। अब एक्चुअली सपोज करो अगर इसका यहाँ से ट्रांसफर सेक्शन लेके, ये सपोज करो ट्रांसफर सेक्शन लेके अपन इसको अपन ऑब्जर्व करेंगे यूँ इधर वाली साइड में, तो आपको कुछ ऐसी स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी जैसे ये डोर्सल वाली सरफेस, ये वेंट्रल वाली और ये वाली लेटरल वाली सरफेस। तो इसका ट्रांसफर सेक्शन लेके अपन ऑब्जर्व करेंगे तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। ये डोर्सल जो सरफेस है के जो सेगमेंट है वो देखने को मिलेंगे, ये लेटरल वाले देखने को मिलेंगे दोनों साइडों में, ये लेटरल और साथ ही ये वेंट्रल वाली साइड में। अब अगर बात करें तो इस कॉकरोच की बॉडी जो है वो काइटिनियस एक्सोस्केलेटल के द्वारा क्या रहती है, कवर्ड रहती है। और काइटिनियस एक्सोस्केलेटल की बनी हुई ये जो प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होती हैं, इन प्लेट लाइक स्ट्रक्चर की बात करें तो इसको बोला जाता है, इनको बोला जाता है स्क्लेराइड्स। लेकिन जो स्क्लेराइड्स बेटा डोर्सल सरफेस पे प्रेजेंट होता है, जैसे ये डोर्सल सरफेस और ये वेंट्रल सरफेस, और दोनों साइड की बात करें तो ये लेटरल, एक लेफ्ट लेटरल होगी और दूसरी राइट लेटरल वाली। इसी वजह से डॉर्सल सरफेस की जो स्क्लेराइट्स होती हैं इनको क्या बोलेंगे, टर्गाइट बोलते हैं या फिर बोलेंगे टर्गा। वेंट्रल वाली की बात करें तो इसको बोला जाता है स्टर्नाइट या फिर स्टर्ना, और लेटरल वाली की बात करें तो उनको बोला जाता है प्लूराइट्स या फिर प्लूरोन्स। प्लूरो टर्म यूज में लिया जाता है लेटरल के लिए। अब एक्चुअली अगर इन काइटिन की बनी हुई प्लेट लाइक स्ट्रक्चर की बात करें तो ये सभी प्लेट लाइक स्ट्रक्चर जो हैं एक दूसरे के साथ किसके द्वारा कनेक्टेड रहती हैं, तो इनको कनेक्ट करने के लिए जो मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होती है उस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर को बोला जाता है बेटा ऑर्थोडियल मेम्ब्रेन। इसी वजह से क्वेश्चन में सिंपली पूछा है the terga, sterna and pleura of cockroach body are joined by. In different plate like surface, plate like structure की बात करें जो बॉडी की डॉर्सल, वेंट्रल और लेटरल सरफेस पे प्रेजेंट होती है, इनको किसके द्वारा कनेक्ट किया जाएगा, तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है कार्टिलेज नहीं, सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है सीमेंटिंग ग्लू नहीं, थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है मस्कुलर टिश्यू नहीं, फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो इसमें दिया हुआ है ऑर्थोइडियल मेम्ब्रेन, संधिकारी झिल्ली से बिल्कुल। 19 की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर होगा फोर्थ वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो इसमें पूछा है the body cells in a cockroach discharge their nitrogenous waste in the haemolymph mainly in the form of. Nitrogenous waste की बात करें तो उनको जो कॉकरोच की बॉडी है उसके हीमोलिम्फ के द्वारा किस फॉर्म में एलिमिनेट करवाया जाएगा। हिंदी में लिखा हुआ है तिलचट्टे की शारीरिक कोशिकाएं अपने नाइट्रोजनस अपशिष्टों को हीमोलिम्फ पे प्रधान रूप से किस रूप में मुक्त करती हैं, तो किस रूप में मुक्त करती हैं, तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है यूरिया नहीं, सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है कैल्शियम कार्बोनेट नहीं, थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है अमोनिया नहीं, फोर्थ ऑप्शन दिया हुआ है पोटेशियम यूरेट। बिल्कुल सही बात है, पोटेशियम यूरेट की फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट जो है उनको हीमोलिम्फ के अंदर रिलीज करवाया जाता है। अब अगर बात करें तो open type of circulation present होता है। सपोज करो ये कॉकरोच की बॉडी है, उसका हीमोसील है, इस हीमोसील की बात करें ये हीमोसील है, इस हीमोसील के अंदर फिलअप रहेगा हीमोलिम्फ, और इस हीमोलिम्फ की बात करें तो सपोज करो इस हीमोलिम्फ के अंदर ही इसका ये गट वाला पोर्शन रिप्रेजेंट किया हुआ है। इस गट की बात करें तो गट के भी इसके अंदर तीन पार्ट होते हैं, foregut, midgut and hindgut. Suppose करो यहां पे मैं बना रहा हूं, ये जो जंक्शनल रीजन है, इधर वाली साइड की बात करें तो ये पार्ट मिडगट वाला है और इधर वाला पार्ट है ये हाइंडगट वाला। At the junctional region of midgut and hindgut, ऐसे यहां पे कुछ ब्लाइंड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होती हैं अराउंड 100 टू 150 के लगभग, और इन स्ट्रक्चर की बात करें तो इनको बोला जाता है मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स। इन मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स की बात करें तो ये एक्चुअली इनके अंदर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होती है। एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर।
ऑर्गन के बतौर काम करती हैं। इसी वजह से कैसे काम करती हैं, कैसे नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करवाएंगी, तो सपोज करो यहां पे ये मैं गट वाला पार्ट बना देता हूं, ये लो ये गट। इस गट की बात करें तो इस गट से सपोज करो ये मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स जो है ये कनेक्टेड है, और ये मेल्पीजियन ट्यूब्यूल की बात करें तो ये सारा पोर्शन कहां सस्पेंडेड है, हीमोलिम्फ के अंदर। अब इसकी बॉडी की जितनी भी सेल्स हैं कॉकरोच के अंदर, तो एक्चुअली ये किसकी फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करवाते हैं, पोटेशियम यूरेट की फॉर्म में एलिमिनेट करवाते हैं। और ये पोटेशियम यूरेट जो होता है, इस पोटेशियम यूरेट की बात करें तो ये पोटेशियम यूरेट जो है यही एंट्री करता है किसके अंदर, इन मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स के अंदर। ये लो, ये पोटेशियम यूरेट जो है, पोटेशियम यूरेट यहां इन मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स में पहुंच जाएगा और यहां मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स के अंदर ये H2O के साथ रिएक्ट करेगा और H2O के साथ साथ CO2 के साथ मिलके और कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की प्रेजेंस में इसी मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स के अंदर इसको कन्वर्ट कर दिया जाता है किसके अंदर, यूरिक एसिड के अंदर। और इस यूरिक एसिड की बात करें तो यूरिक एसिड जो है इसको फाइनली इस गट के थ्रू बॉडी से बाहर एलिमिनेट करवा दिया जाता है। तो एक्चुअली ये बात चल रही है हीमोलिम्फ जो होता है उस हीमोलिम्फ के अंदर जो इसकी सेल्स होती हैं वो नाइट्रोजनस वेस्ट को किस फॉर्म में एलिमिनेट करवाती हैं, तो पोटेशियम यूरेट की फॉर्म में एलिमिनेट करवाती हैं। ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो इसका आंसर होगा फोर्थ वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 के अंदर पूछा है, जो कि ऑल इंडिया PMT 2015 में जो फिर से हुआ था, री पीएम ऑल इंडिया PMT हुआ था, उसमें पूछा हुआ है the chitinous exoskeletal of arthropod is formed by the polymerization of. Chitinous जो एक्सोस्केलेटल होता है आर्थ्रोपोडा का, वो किसके पॉलीमराइजेशन के द्वारा बना हुआ होता है? तो फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है N acetyl glucosamine. N acetyl glucosamine की बात करें तो ये मोनोमर यूनिट होता है और एक्चुअली काइटिनियस ये एक्सोस्केलेटल जो है वो किसके पॉलीमराइजेशन से बनता है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन के पॉलीमराइजेशन से बनता है, जो कि जिसी को अपन काइटिन बोलते हैं एक्चुअली। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें तो इसका आंसर होगा फर्स्ट। सेकंड ऑप्शन में दिया हुआ है लाइकोग्लाइकेन, लाइपोग्लाइकेन नहीं होगा बेटा। थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है keratin sulphate and chondroitin sulphate, ये भी नहीं होगा। डी ग्लूकोसामाइन ये भी नहीं होगा। एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन जो है इसके पॉलीमराइजेशन के द्वारा कहीं ना कहीं काइटिनियस स्ट्रक्चर, काइटिनियस एक्सोस्केलेटल डेवलप होता है। तो आंसर ध्यान रखना है फर्स्ट। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा है which of the following feature is not present in Periplaneta americana. Periplaneta americana के अंदर कौन सा फीचर जो है वो प्रेजेंट नहीं होगा, उससे रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन देखनी है। फर्स्ट ऑप्शन जो है उसमें दिया हुआ है schizocoel as a body cavity. Schizocoel as a body cavity या सिलोम की बात करें तो बिल्कुल सही बात है, इनके अंदर ऑर्थ्रोपोडा के एनिमल्स जो होते हैं उनके अंदर जो कैविटी होती है, बॉडी कैविटी या सिलोम जो है वो किस टाइप की होती है, साइजोसील टाइप की होती है। और साइजोसील क्यों बोला इसको, तो actually the space between body wall and gut wall, ये सपोज करो इसका क्या है, बॉडी वॉल है, ये इसका बॉडी वॉल है, और इस बॉडी वॉल के अंदर वाली साइड में ये सपोज करो इसका गट वॉल है, ये रिप्रेजेंट कर दिया ये गट। अब इस space between body wall and gut wall इसकी बात करें तो इसको बोलते हैं सीलोम। और इस सीलोम की बात करें तो इसके लिए एक कंडीशन है होती है ट्रू सीलोम के लिए कि इसकी body wall and gut wall दोनों ही किससे लाइंड होनी चाहिए, मेसोडर्मल टिश्यूज से लाइंड होना चाहिए, उसको अपन ट्रू सीलोम बोलेंगे। अब एक्चुअली यहां body wall and gut wall के लिए ये जो मेसोडर्म की लाइनिंग होती है, इस मेसोडर्म की लाइनिंग का फॉर्मेशन बेटा किसके द्वारा होता है, स्प्लिटिंग के द्वारा होता है। और एक्चुअली स्प्लिटिंग के द्वारा मेसोडर्म की लाइनिंग का फॉर्मेशन ओके, और जो ट्रू सीलोम बनती है उसी सीलोम को क्या बोला जाता है, साइजोसील बोला जाता है या साइजोसीलोम बोलते हैं। और actually Annelida, Arthropoda and Mollusca के जो एनिमल्स होते हैं, अगर आपने एनिमल किंगडम में पढ़ा हो तो उनके अंदर जो सीलोम होती है वो किस टाइप की होती है, साइजोसीलोम होती है, जिनके अंदर इस सीलोम की जो लाइनिंग है उसका फॉर्मेशन मेसोडर्मल टिश्यूज में स्प्लिटिंग की वजह से होता है। इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन है। सेकंड में दिया हुआ है indeterminate and radial cleavage during embryonic development. Embryonic development के टाइम में जो क्लीवेटिक डिवीजन होते हैं उसके लिए बोला गया है कि ये इनडिटर्मिनेट होते हैं। इनडिटर्मिनेट नहीं होते हैं बेटा, इनके अंदर क्लीवेटिक डिवीजन जो है जो वो कैसा होगा, डिटर्मिनेट होगा। यानी कि यहां पे सेकंड ऑप्शन की बात करें तो करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है। फैट जो है, फ्यूचर जो है वो डिसाइड हो जाता है और उसको डिटर्मिनेट बोला जाता है, इनडिटर्मिनेट नहीं बोलेंगे। तो यहां पे कहीं ना कहीं सेकंड ऑप्शन जो है indeterminate and radial cleavage during embryonic development, ये सेकंड ऑप्शन जो है ये ठीक नहीं है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। थर्ड ऑप्शन की बात करें, exoskeletal is composed of N acetyl glucosamine. अभी अभी अपन ने पढ़ा बिल्कुल एक्सोस्केलेटल तो किसका के पॉलीमराइजेशन से बना हुआ होता है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन का ही बना हुआ होगा। ऐसे ही फोर्थ ऑप्शन जो है वो दिया हुआ है मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी, बिल्कुल ये बात भी सही है। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो होगा सेकंड वाला, भ्रूणीय परिवर्तन के दौरान अनिर्धारित और अरीय विदलन। ये ठीक बात नहीं है और क्वेश्चन ने भी यही पूछा है, not present feature. उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें तो उसमें पूछा है which of the following feature is used to identify male cockroach from female cockroach. NEET 2018 के अंदर ये कॉकरोच से क्वेश्चन पूछा गया है और मेल और फीमेल कॉकरोच को कैसे आप डिफरेंशिएट करोगे उससे रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन देखनी है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है फोरविंग्स विथ डार्कर टेगमिना। नहीं, मेल और फीमेल की बात करें तो यूजुअली उनके अंदर टेगमिना जो होते हैं, फोरविंग्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, डार्कर ही होते हैं, सही बात है। ऐसे अगर बात करें presence of anal cerci, male में भी होते हैं और फीमेल में भी होते हैं। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है प्रेजेंस ऑफ कॉडल स्टाइल या फिर एनल स्टाइल, बिल्कुल सही बात है।
एनल स्टाइल या कॉडल स्टाइल की बात करें तो ये ओनली और ओनली किसमें प्रेजेंट होता है, मेल में प्रेजेंट होता है, फीमेल में नहीं होते। इसी वजह से थर्ड ऑप्शन की बात करें तो इसके द्वारा डिफरेंशिएट किया जाता है। फोर्थ ऑप्शन में presence of boat shaped sterna on the ninth abdominal segment, ये बात भी बिल्कुल सही है, लेकिन डिफरेंशिएट नहीं करेंगे। इसी वजह से डिफरेंशिएट करने वाला जो फीचर है प्रेजेंस ऑफ कॉडल स्टाइल आएगा। ट्वेंटी थर्ड की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें तो 24 में पूछा है select the correct sequence of organs in alimentary canal of cockroach starting from mouth. Mouth से स्टार्ट होने के बाद में करेक्ट जो सीक्वेंस है एलिमेंट्री कैनाल के डिफरेंट पार्ट हैं उनसे रिगार्डिंग ये NEET 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है। माउथ के बाद में फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद में ईसोफेगस, फिर दिया हुआ गिजार्ड, गिजार्ड नहीं, गिजार्ड से पहले क्रॉप आ जाएगा बेटा। फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सीक्वेंस ठीक नहीं है, इनकरेक्ट हो गया। सेकंड में माउथ के बाद में फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद में ईसोफेगस, ईसोफेगस के बाद में इलियम आ गया। इलियम ठीक नहीं है बेटा, ये तो हाइंड गट का पार्ट है, सेकंड ऑप्शन भी करेक्ट नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है माउथ के बाद में फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद में ईसोफेगस, ईसोफेगस के बाद में क्रॉप, क्रॉप के बाद में गिजार्ड, गिजार्ड के बाद में इलियम, कोलोन एंड रेक्टम। बिल्कुल थर्ड ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर करेक्ट इंफॉर्मेशन जो करेक्ट सीक्वेंस रिप्रेजेंट की हुई है different part of alimentary canal of cockroach से रिगार्डिंग, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें तो इसका आंसर होगा थर्ड वाला। फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ फेरिंग्स, ईसोफेगस, लेकिन फिर से गिजार्ड जो है वो पहले किया है और क्रॉप को बाद में, तो फोर्थ ऑप्शन भी ठीक नहीं होगा, आंसर होगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें तो 25 में पूछा है if the head of cockroach is removed it may live for few days because. NEET 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन में दिया गया है अगर किसी कॉकरोच की बात करें तो उसके हेड को अगर कट कर दिया जाता है तो हेड के कट ऑफ होने के बाद में भी कुछ टाइम तक, कुछ दिनों तक वो कॉकरोच जो है सर्वाइव कर सकता है। ऐसा क्यों, उससे रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन देखनी है। फर्स्ट स्टेटमेंट दिया हुआ है the head holds a small proportion of a nerve system while the rest is situated along the ventral part of its body. बिल्कुल सही बात है। एक्चुअली इस कॉकरोच की बात करें तो हेड वाला जो पार्ट होता है उसके अंदर बहुत ही थोड़ा सा स्मॉल जो प्रोपोर्शन होता है नर्व सिस्टम का वही प्रेजेंट होता है। रिमेनिंग जो पोर्शन होता है वो थोरेक्स और एब्डोमेन पार्ट के अंदर भी बॉडी की वेंट्रल सरफेस पे प्रेजेंट होता है, क्योंकि ये नॉन कॉर्डेट्स होते हैं। इसी वजह से जब नर्व सिस्टम वाला जो मेजर पोर्शन है वो डैमेज नहीं हुआ है, सेफ है, इसी वजह से वो कुछ दिनों तक क्या करता है, सर्वाइव कर जाता है। लेकिन कुछ दिनों के बाद में क्यों एक्सपायर हो जाता है, इस वजह से हो जाता है एक्सपायर होगा क्योंकि एक्चुअली उसका हेड कट ऑफ कर दिया गया है और without head and mouth part के कहीं ना कहीं जो एनवायरमेंटल सेंसेशन है उनको भी वो आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा और इनटेक ऑफ फूड से रिलेटेड कहीं ना कहीं प्रोसेस नहीं हो पाएगी और इसी वजह से कुछ दिनों बाद में उसकी डेथ हो जाती है। यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो उसके अंदर करेक्ट इंफॉर्मेशन दी हुई है, लेकिन सेकंड में देखिए क्या दिया हुआ है, the head holds a one third of nerve system While rest is situated along the dorsal part of its body. बेटा पहले बात तो डोर्सल पार्ट ऑफ बॉडी पे नहीं होता, और दूसरा बात वन थर्ड पार्ट जो है वो भी हेड वाले पोर्शन में नहीं देखने को मिलता। सेकंड ऑप्शन जो है वो भी इनकरेक्ट। थर्ड में दिया हुआ है the supraoesophageal ganglia of cockroach are situated in ventral part of abdomen. Abdomen region के अंदर नहीं होता, सुप्राइसोफेजियल गैंग्लियन जो है वो देखने को मिलेगा आपको इसोफेगस से जस्ट ऊपर वाली साइड में, तो थर्ड ऑप्शन जो है वो भी इनकरेक्ट हो गया। फोर्थ में दिया हुआ है the cockroach does not have nerve system. Cockroach के बोला नर्व सिस्टम ही नहीं होता, तो ये भी गलत है। कॉकरोच में नर्व सिस्टम होता है और बॉडी के वेंट्रल साइड पे होता है, सॉलिड होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें तो इसके अंदर फर्स्ट ऑप्शन है, बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन के साथ है। 25 का आंसर होगा फर्स्ट वाला। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 के अंदर पूछा हुआ है which of the following characteristic is incorrect with respect to cockroach. Cockroach के रेस्पेक्ट में आपको इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन वाला स्टेटमेंट देखना है। NEET 2021 के अंदर क्वेश्चन पूछा है बेटा। Hypopharynx lies within the cavity enclosed by mouth parts. बिल्कुल माउथ पार्ट्स जो है उनके द्वारा बनी हुई जो कैविटी होती है जिसको प्री ओरल कैविटी या साइबेरियम बोलते हैं, उसके अगर बीच वाले पोर्शन में बात करें तो वहां हाइपोफेरिंक्स वाला पोर्शन देखने को मिलता है, सही बात है। सेकंड ऑप्शन की बात करें, female seventh to ninth sterna together form a genital pouch, बिल्कुल सही बात है, सेकंड स्टेटमेंट भी ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट में दिया हुआ है tenth abdominal segment in both sexes bears a pair of anal cerci. Anal cerci male और फीमेल दोनों में प्रेजेंट होते हैं। थर्ड ऑप्शन की बात करें तो वो भी करेक्ट इंफॉर्मेशन वाला है, जबकि क्वेश्चन में पूछा है इनकरेक्ट। फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो इसमें a ring of gastric caeca या hepatic caeca is present at the junction of midgut and hindgut. Midgut and hindgut की जंक्शनल रीजन की बात करें तो वहां तो बेटा मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होती हैं 100 टू 150। हिपेटिक सीका या गैस्ट्रिक सीका की बात करें तो अप्रोक्सीमेट फॉरगट एंड मिडगट का जो जंक्शनल रीजन होता है वहां प्रेजेंट होते हैं। ये इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन वाला ऑप्शन है, इसी वजह से क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात, क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें तो इसका आंसर क्या होगा, फोर्थ वाला, फोर्थ ऑप्शन जो है वो इसका का करेक्ट आंसर होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 27, 27 जो है NEET 2022 के अंदर पूछा है tegmina in cockroach arise from. Tegmina या फिर फोरविंग्स की बात करें तो वो कहां से अराइज होता है कॉकरोच के अंदर। फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है मीजोथोरेक्स, बिल्कुल सही बात है। फोरविंग्स की बात करें तो उन्हीं को और बोला जाता है मीजोथोरेसिक विंग, तो मीजोथोरेक्स जो है वहीं से अराइज होता है, इसी वजह से फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट है यहाँ पे। लेकिन सेकंड ऑप्शन में दिया हुआ मेटाथोरेक्स, मेटाथोरेक्स से तो बेटा हाइंड विंग्स जो है वो अराइज होते हैं। ऐसे ही थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ प्रोथोरेक्स एंड मीजोथोरेक्स, प्रोथोरेक्स से तो कोई विंग्स अराइज नहीं होते और इसी वजह से फोर्थ भी नहीं होगा और थर्ड भी नहीं होगा। क्वेश्चन 27 की बात करें तो इसका आंसर होगा फर्स्ट वाला।
Next question number 28 match the column का क्वेश्चन है, जिसके अंदर लिस्ट फर्स्ट के अंदर different part of alimentary canal के जो डिफरेंट पार्ट हैं कॉकरोच के अंदर उनको रिप्रेजेंट किया हुआ है, और लिस्ट सेकंड के अंदर उनसे रिलेटेड जो फंक्शन है उनको रिप्रेजेंट किया हुआ है। करेक्ट मैचिंग देखनी है आपको और करेक्ट मैचिंग से रिगार्डिंग आपको ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करना है क्वेश्चन नंबर 28 के अंदर। क्रॉप की बात करें तो क्रॉप जो है उसका क्या फंक्शन होगा? फर्स्ट पार्ट है क्रॉप का, उसमें कि फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है grinding the food particles, food को ग्राइंड करने का काम क्रॉप का नहीं बेटा गिजार्ड का होता है। सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है secretion of digestive juice. Secretion of digestive juice की बात करें तो वो फंक्शन भी मेनली जैसे गैस्ट्रिक सीका या हेपेटिक सीका वाला पोर्शन जो है उसका देखने को मिलेगा। रिमूवल ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं, स्टोरेज ऑफ फूड। क्रॉप की बात करें तो मेनली क्रॉप जो है टेम्परेरी स्टोर करने का काम करता है फूड को, इसी वजह से उसको मैच कर दिया ए को फोर्थ के साथ। उसके बाद में प्रोवेंट्रिकुलस की बात करें तो प्रोवेंट्रिकुलस जो है उसका क्या फंक्शन होगा? पहला दिया हुआ है grinding the food particles. Grinding the food particles की बात करें तो ये फंक्शन किसका होगा? प्रोवेंट्रिकुलस का फंक्शन होगा, बिल्कुल सही बात है। ऐसे ही हिपेटिक सीका की बात करें या गैस्ट्रिक सीका की बात करें तो डाइजेस्टिव जूस है उसको सिक्रीट करवाना। ऐसे ही मेल्पिजियन ट्यूब्यूल्स की बात करें तो रिमूवल ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट। अब आपको ऐसा करेक्ट ऑप्शन, ऐसी मैचिंग वाला ऑप्शन देखना है जिसमें ए को मैच किया हुआ हो फोर्थ के साथ, ए को मैच किया हुआ है फोर्थ के साथ, बी को फर्स्ट के साथ, सी को सेकंड के साथ और डी को थर्ड के साथ। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 28 की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 की बात करें तो इसमें पूछा है excretion in cockroach is performed by all except. Excretion की बात करें तो कॉकरोच में कुछ जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से ज्यादातर के द्वारा एक्सक्रीशन कप की प्रोसेस परफॉर्म की जाती है, लेकिन किसके, किस एक स्ट्रक्चर के द्वारा एक्सक्रीशन की प्रोसेस परफॉर्म नहीं की जाएगी, उससे रिगार्डिंग आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है फैट बॉडीज, बिल्कुल सही बात है, कॉकरोच के अंदर जो फैट बॉडीज होती हैं उनके द्वारा नाइट्रोजनस वेस्ट को एलिमिनेट करवाने का काम, एक्सक्रीशन का काम पर जो है वो किया जाता है, सही बात है। सेकंड दिया हुआ है हिपेटिक सीका या गैस्ट्रिक सीका। हिपेटिक सीका या गैस्ट्रिक सीका की बात करें तो बिल्कुल हिपेटिक सीका या गैस्ट्रिक सीका है, ये डाइजेस्टिव जूस सिक्रीट करवाने का काम करती है, एक्सक्रीशन का फंक्शन नहीं करती। इसी वजह से 29 के अंदर हिपेटिक सीका या गैस्ट्रिक सीका है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। यूरिकोज ग्लैंड की बात करें तो यूरिकोज ग्लैंड जो है कुछ ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, बिल्कुल इनके द्वारा भी करवाया जाता है। और मेल्पिजियन ट्यूब्यूल्स की बात करें तो अराउंड 100 टू 150 के लगभग ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होती है at the junctional region of Midgut and hindgut, जिनके द्वारा मेन एक्सक्रीशन का फंक्शन जो है परफॉर्म करवाया जाएगा। इसी वजह से fat bodies, urachus gland and Malpighian tubules जो है ये एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होती हैं। लेकिन हिपेटिक सीका या गैस्ट्रिक सीका की बात करें तो ये डाइजेस्टिव जूस को सिक्रीट करवाने का काम करती हैं। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर 29 की बात करें जो री NEET 2022 में पूछा गया है, इसका आंसर होगा करेक्ट आंसर सेकंड वाला, ये आपको ध्यान रखना है। इसी के साथ स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स से रिलेटेड लास्ट 9 टू 10 इयर्स के अंदर जो भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पहुंचे हुए हैं उन सबको यहाँ पे अपन ने डिस्कस किया है। Thanks, all the best.